गुट मूर्निंग एवरिवन इस इस आर फर्स्ट टैंडर्ड एंड सब्जेक्ट इस इंग्लिश ओके नाओ तुड़े वी आर गुएंग तुड़े वी आज तक हमने पड़ा उसका आज हम रिविजन देखने वाले हैं तो सबसे पहले हमने टू लेटर वर्ट्स देखे थे आपको टू लेटर वर्ट्स को क्या करना है? मैच करना है तो इस इस आर फर्स्ट लेटर एंड डूंडिए यहाँ पर आण कहा है? तो यहाँ पर आण है आण को आण के साथ मैच कीजिए then second word is it, so here is it, so match it then third letter is my, here is my, okay तो माई को माई से मैच कीजिए then if, if, match, then b, e, b, b, e, b, match okay, आप कौन सा बचा? यह, up, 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 up यह हो गया हमारा match the pair, okay, यह आप अपने बुक में लिख लेंगे अच्छे से, okay, then second question, fill in the blank हमने वोवल साउंड्स पढ़े थे 3 letter के, आपको यहाँ पर पिक्चर के साथ मैंने 3 letter words दिये हैं, तो पिक्चर पहचानों और वोवल्स फिल अप करते जाओ, जैसे की, that is a picture of bat, so you have to write, b, a, t, कौन सा वोवल लगाया है? a, b, a, t, bat, then c, a, t, cat, यह कौन सा पिक्चर है? mat, m, a, t, mat h, a, t, hat pin, p, i, n, pin p, o, t, pot c, u, p, cup this is the picture of toy, t, o, y, toy s, u, n, sun m, alien man t, e, n, ten यह पिक्चर तीन का है, t, i, n, tin den, गुफा d, e, n, den and this is the picture of pen p, e, n तो यह three letter words आप अपने book में picture के साथ निकालिये अच्छे से, okay then third question is write the phonic sounds of alphabets हमने phonic sounds पढ़े थे मैंने लिखकर भी दिये हैं आपको तो आपको इन alphabets के phonic sounds लिखना है जैसे की for example a का sound a a का sound a b का sound b c का sound k d का sound d e का sound a f का sound f g का sound g h का sound h i का sound e j का sound j k का sound k l का sound l m का sound m n का sound n o का sound r तो ये आपको feel up करना पड़ेगा, okay तो ये आपका homework है और यही आपका revision तो ये आप अपने notebook में अच्छे से लिखो और study करो, okay तो आज के लिए इतना काफी है ग बुपर के से लिए और घ इतना का अच्छे से लिए ऑड़ेघ्ज है। आपकर सब्सेशियर अ लेगे जापके लिए खाशाचे ऑची गरफड़ेड़े ऑपकाने मेंगरी अच्छे सेुटराइङा है।